ये है सैमसंग का S twenty one F ये है वीवो का V thirty Pro। हम करने वाले हैं आज इन दोनों फ़ोन का कैमरा कंपैरिजन डिटेल में। और आप जानते हो ZEISS का कैमरा इसमें लगा हुआ है, क्या ये V thirty Pro के कैमरे को पिछाड़ पाएगा?
ओके काटे ना।
डिटेल में कंपैरिजन करेंगे और इस वीडियो के बाद आपके सारे कंफ्यूजन भी क्लियर होगा, क्योंकि ये है अंडर थर्टी के, ये अंडर फोर्टी के।
काटा।
क्या ये वैल्यू फॉर मनी है अंडर फोर्टी के? सब कुछ डिटेल में हम चेक करने वाले हैं इस कैमरे में। देर न करते चलते सीधा वीडियो पर।
स्टार्ट करते हैं वीडियो से। ये दोनों वीडियो चल रहा है इन दोनों फोन के बैक कैमरे से। फोर के सिक्सटी का ऑप्शन आपको दोनों में देखने को मिल जाता है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ वाइड एरिया, आपको वी थर्टी में थोड़ा ज़्यादा वाइड वीडियो मिलता है, थोड़ा ज़्यादा आपको बैकग्राउंड में वाइड एरिया मिलेगा। ये चीज़ है एस ट्वेंटी वन में तो उतना ज़्यादा वाइड नहीं होता है, लेकिन वी थर्टी प्रो में आपको थोड़ा सा कलर बूस्ट मिलेगा। पेड़ देख रहे हो वहाँ पे देखो एस ट्वेंटी वन एफ में उतना कलर ज़्यादा वहाँ बूस्ट नहीं हो रहा है, लेकिन यहाँ पे वी थर्टी प्रो में कलर बूस्ट हो रहा है ज़्यादा, ये चीज़ है। ओवरऑल स्किन टोन वगैरह दोनों की अच्छी है। डायनेमिक रेंज की अगर बात करें, डायनेमिक में मुझे लगता है कि दोनों सिमिलर ही काम कर रहे हैं, कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, बस ऑटो फोकस का प्रॉब्लम वी थर्टी प्रो में कभी कभी देखने को मिल जाता है। ओवरऑल अगर मैं आसमान की बात करूं, एस ट्वेंटी वन एफ में थोड़ा ब्लू स्काई है जो कि रियल में उस टाइम ऐसा ही था, लेकिन वी थर्टी प्रो में वहां वॉश आउट हल्का सा कर रहा है। क्लोजअप शॉट की बात करें, डिटेल्स दोनों में सिमिलर है, दोनों अच्छे वीडियो शूट करते हैं, लेकिन कलर टोन वही वार्म कूल टोन का फर्क यहां पर भी है। अब चलते हैं ओ I S पर। ये वीडियो दोनों में स्टेबिलिटी चेक करते हैं, या दौड़ते हुए वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन देखो यहाँ पे मैं बोलूँ रियल जो है एस ट्वेंटी वन एफ ई थोड़ा ज़्यादा स्टेबल वीडियो शूट कर रहा है वी थर्टी प्रो के मुकाबले में। तो यहाँ पे एस ट्वेंटी वन एफ ई थोड़ा बेटर है, उन्नीस बीस का फर्क है, लेकिन अगर दौड़ते हुए वीडियो बनाओगे तो आपको डेफिनेटली फर्क दिखेगा। सैमसंग थोड़ा ज़्यादा अच्छा काम करता है, चलते हुए वीडियो बनाओगे तो दोनों काफ़ी अच्छे काम करते हैं, ज़्यादा फर्क आपको नहीं मिलेगा। और वहीं दौड़ोगे तो दौड़ते हुए तो एस ट्वेंटी वन एफ ई थोड़ा बेटर काम कर रहा है। तो ओवरऑल ओ I S दोनों में अच्छे चलते हैं, आपको कोई ओ I S से प्रॉब्लम नहीं मिलेगा। और साथ में वी थर्टी प्रो आप देखो यहाँ पर भी वाइड एरिया शॉर्ट कर ले रहा है, तो ये चीज़ बोलूंगा थोड़ा सा ज़्यादा वाइड एरिया कैप्चर करता है, फोर के सिक्सटी हो या टेन एट्टी पी हो, हर जगह। ओवरऑल ओ I S दोनों में अच्छे काम करते हैं। ये टेन एट्टी पी है, सिक्सटी एफ पी एस है, तो यहाँ पे ये भी चीज़ काफ़ी सही है। यहाँ पे स्टेबिलिटी ओ I S better है एस ट्वेंटी वन एफ ई में। अब हम चलते हैं, ये है इसका बुक के वीडियो। देखो दोनों में अच्छे से ब्लर करता है बैकग्राउंड को, कहीं भी ज़्यादा नॉइज बालों वगैरह पर नहीं मिलेगा। देखो हाथों के बीच में, फिंगर्स के बीच में कोई नॉइज नहीं है, बालों पर नहीं है, बैकग्राउंड को अच्छे से ब्लर कर रहा है। लेकिन थोड़ा मुझे जो अच्छा ब्लर लगता है वो सैमसंग का रियल लगता है, जैसा कि डी एस एल आर में होता है उस तरह का आपको ब्लर बैकग्राउंड सैमसंग में देखने को मिलेगा। लेकिन वी थर्टी प्रो में आपको कलर बूस्टिंग के साथ और थोड़ा कलर बूस्टेड मतलब वार्म टोन का वीडियो मिलेगा। दोनों में वीडियो ब्लर अच्छे से करते हैं। अब आपको आपके ऊपर है कि आपको कौन सा ब्लर बैकग्राउंड अच्छा लग रहा है, एस ट्वेंटी वन एफ ई वाला या वी थर्टी प्रो वाला। लेकिन यहाँ पे स्किन टोन हो, बैकग्राउंड हो, कलर हो, डिटेल्स हो, सब कुछ अच्छा है। ऐसा भी नहीं है कि यहाँ पे कोई प्रॉब्लम कर रहा है। ये इसका टेलीफोटो थ्री एक्स पर है और थ्री एक्स टू एक्स, देखो एस ट्वेंटी वन एफ ई में आपको मिलता है थ्री एक्स और वी थर्टी प्रो में टू एक्स। अब देखो दोनों में जूम पर है, लेकिन दोनों की क्वालिटी यहाँ पर भी अच्छी है। जैसा कि वन एक्स में था वैसा ही ये थ्री एक्स और टू एक्स में भी शूट करता है ब्लर वीडियो में।
ये वीडियो शूट रहा है इसके फ्रंट कैमरे से इन दोनों फ़ोन के फोर के सिक्सटी एफ पी एस।
दोनों में फोर के सिक्सटी एफ़ है तो ये चीज़ तो मुझे अच्छी लगी। लेकिन एक चीज़ मैं नोटिस कर पा रहा हूँ, सैमसंग का जो बैकग्राउंड है या स्किन टोन है वो बहुत ही ज़्यादा रियल है, मतलब जैसा रियल में बिल्कुल वैसा है। और वी ट्वेंटी और वी थर्टी प्रो का जो है वो भी अच्छा है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे थोड़ा सा लगता है कि थोड़ा सा मतलब रियलिटी की तरफ नहीं रहता है, ये बोलूँगा, क्योंकि आप खुद देख सकते हो S twenty one F E का जो कलर टोन है और वी थर्टी प्रो का कलर टोन कैसा आ रहा है। बाकी दोनों कैमरे कैमरे फ्रंट में अच्छे हैं, स्टेबलाइजेशन आपको दोनों में मिलता है। डायनेमिक की बात करें तो डायनेमिक में यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों सिमिलर ही काम कर रहे हैं, मतलब डायनेमिक में उन्नीस बीस का फ़र्क सैमसंग का होगा, लेकिन दोनों अभी सिमिलर ही हैं। बाकी एक मामले में फ्रंट कैमरे में दोनों अच्छे हैं, लेकिन S twenty one F E थोड़ा सा ज़्यादा बेटर मुझे लगा है वीडियो क्वालिटी और स्किन टोन क्वालिटी में। बाकी दोनों काफ़ी अच्छे वीडियो शूट कर लेते हैं। ये वीडियो शूट रहा है इन दोनों फ़ोन के फ्रंट कैमरे से ब्लर बुके में। और ब्लर की बात करें यहाँ पे S twenty one F E फिर से विनर ही मैं बोलूँगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो जो एज डिटेक्शन है, बालों पे जो एज है, नॉइज़ मतलब नॉइज़ है नहीं, और S twenty one F E काफ़ी अच्छे से वीडियो शूट कर रहा है। यहाँ पे अगर बात करूँ वी थर्टी प्रो की, ये भी इसने भी काफ़ी अच्छे से एज वगैरह पे डिटेल को मेंटेन करके रखा है। तो यहाँ पे definitely S twenty one F E थोड़ा बेटर है, लेकिन वीडियो क्वालिटी में वी थर्टी प्रो भी काफ़ी अच्छा है। अगर हम स्किन टोन को छोड़ दें, क्योंकि थोड़ा सा कलर बूस्टेड मुझे पीछे लग, लग रहा है, अगर आप पेड़ पे देखोगे और S twenty one F E यहाँ पे बिल्कुल ग्रीन, तो यहाँ पे ये चीज़ है। तो थोड़ा सा colour boosting V thirty pro में है, एस ट्वेंटी वन एफ ई लेकिन सबसे ज़्यादा नेक्स्ट लेवल का। ओवरऑल S twenty one F E थोड़ा अच्छा है, विनर है, लेकिन वी थर्टी प्रो भी काफ़ी अच्छा है अगर हम देखें क्वालिटी वाइज।
अब बारी है फोटोज़ की। देखो ये है अल्ट्रा वाइड। अल्ट्रा वाइड में दोनों अच्छे हैं, लेकिन ज़्यादा वाइड 0.5x सैमसंग ने ही मतलब फोटो खींचता है तो ज़्यादा वाइड आपको वहाँ मिलेगा। 1x में दोनों की फोटो अच्छी आती है, लेकिन आप एक चीज़ नोटिस करोगे वी थर्टी प्रो का स्काई ज़्यादा बेटर है, वॉश आउट हो रहा है सैमसंग में। ये मैं बोल रहा हूँ कि वी थर्टी प्रो में काफ़ी हद तक इसमें इंप्रूव किया गया है। ये है इसका two X three X, two X three X में दोनों अच्छी फोटो आती है, स्किन टोन बहुत रियल है वी थर्टी प्रो में अब की बार। बाकी अल्ट्रा वाइड हो, कलर काफ़ी कम बूस्ट होता है फोटोज़ में, वीडियो में थोड़ा कलर बूस्ट हो जाता है लेकिन फोटोज़ में नहीं होता है। देखो वन एक्स में कितनी सही फोटो है और बहुत रियल है, आपको पता भी नहीं चलेगा कौन सा फोन का फोटो किससे लिया गया है। लेकिन यहाँ पे वी थर्टी प्रो ये है zoom two X three X, यहाँ पर भी आपको बहुत ज़्यादा रियल और बहुत सिमिलर फोटो मिलेगा। ये वन एक्स और वन एक्स में आप देख सकते हो ब्लर बैकग्राउंड दोनों ने बहुत सही से किया हुआ है, कोई नॉइज़ वगैरह आपको नहीं मिलेगा और बैकग्राउंड में भी काफ़ी सही है। ये इसका टेलीफोटो पे है टू एक्स और थ्री एक्स। देखो टेलीफोटो में भी बहुत ही सही फोटो लिया, मतलब मैं बोलूँगा वी थर्टी प्रो अब की रियल में ZEISS के कैमरे के साथ एस ट्वेंटी वन एफ काफ़ी हद तक टक्कर दे रहा है। अल्ट्रा वाइड में थोड़ा सा कलर बेटर आ रहे हैं सैमसंग में। वन एक्स, वन एक्स में भी यहाँ पे सिमिलर है, वही वार्म और कूल टोन का यहाँ भी फर्क आपको देखने को मिलेगा, उतना ज़्यादा फर्क नहीं मिलेगा। स्काई बिल्कुल रियल दोनों में सही आ रहे हैं, कोई वॉश आउट नहीं हो रहा है। ये इसका थ्री एक्स और टू एक्स है, तो मैं बोलूँगा थ्री एक्स टू एक्स हो, अल्ट्रा वाइड हो, वन एक्स हो, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हद तक रियल सिमिलर फोटोज आ रहे हैं। ये क्लोजअप शॉट है, देखो वन एक्स का शॉट है ये, लेकिन यहाँ पे फ़र्क बिल्कुल भी नहीं है, बहुत कम फ़र्क आपको मिलेगा देखने को, जो कि आप नोटिस भी नहीं कर पाओगे। ये सेल्फी है, सेल्फी में भाई बिल्कुल रियल, बिल्कुल दोनों सिमिलर।
तो वी हाँ स्काई में वी थर्टी प्रो थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है, वॉश आउट हो गया है, लेकिन सैमसंग बेटर स्काई ले रहा है आसमान में। लेकिन ब्लर में देखो, ब्लर में दोनों अच्छे लेते हैं, लेकिन आसमान की वही बात करें, यहाँ पे वॉश आउट हल्का सा कलर चेंज होता है स्काई का वी थर्टी प्रो में, एस ट्वेंटी वन एफ में थोड़ा बेटर रियल आ रहा है। बाकी ओवरऑल फोटो बहुत सिमिलर है। और यहाँ पे वी थर्टी प्रो में आपको टू एक्स तक जूम मिलता है फ्रंट में भी, ये इसमें थोड़ा सा एडवांटेज है। और एस ट्वेंटी वन एफ में फ्रंट में सिर्फ वन एक्स तक ही आप जूम कर सकते हो। और ब्लर में भी यही सेम चीज़ है, फ्रंट में पोर्ट्रेट फोटो है ये ब्लर वाली, यहाँ पर भी आप टू एक्स जूम कर सकते हो वी थर्टी प्रो में। बाकी ओवरऑल फोटो अच्छी आती है। यहाँ पे ये है इसका थ्री एक्स, थ्री एक्स में मैं बोलूँगा कि यहाँ पे थोड़ा रियल साइड अभी के टाइम में ये एस ट्वेंटी वन एफ ई में ही है। बाकी ओवरऑल दोनों सही फोटो ले रहे हैं। अगर वहीं वन एक्स की बात करूँ या अल्ट्रा वाइड की बात करूँ, हर जगह काफ़ी ज़्यादा सही से फोटो दोनों ले रहे हैं। और सैमसंग को इस बार इसने काफ़ी हद तक टक्कर दिया हुआ है, मतलब 19-20 का फ़र्क आपको मिलेगा, चाहे वो अल्ट्रा वाइड हो, वन एक्स हो, थ्री एक्स हो, हर जगह। यहाँ तक स्काई आपकी बेटर वॉश आउट नहीं कर रहा है बैकग्राउंड को, डायनेमिक रेंज बेटर रख रहा है वी थर्टी प्रो सैमसंग से भी। यहाँ पे देखो, यहाँ पे दोनों सिमिलर फोटो हैं, स्काई दोनों में मतलब बराबर ही है, थोड़ा सा 19-20 का फर्क यहाँ पे देखने को मिलेगा, मतलब आपकी बार काफ़ी सही किया गया। ये है इसका थ्री एक्स और टू एक्स। अभी भी यहाँ पर भी आप देख सकते हो, हाँ यहाँ पे एक चीज़ कहूँगा, सैमसंग थोड़ा अच्छे से काम कर रहा है बैकग्राउंड में, स्काई में, लेकिन भाई वी थर्टी प्रो में थोड़ा सा वॉश आउट हुआ है बैकग्राउंड, क्लोज अप शॉट एकदम क्लोज ये है, और डिटेल्स दोनों में देखो बहुत ही ज़्यादा सही है और काफ़ी सही है, मतलब ओवरऑल दोनों के फोटोज़ अच्छे आ रहे हैं इस बार, काफ़ी सही लगा मुझे वी थर्टी प्रो।
वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल अच्छा लगा हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। हम लोग टेन के सब्सक्राइबर का टारगेट रखे हुए हैं, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना ताकि आपको इस तरह के कंटेंट मिलते रहें। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में।